खबर हिमाले से निकलने वाली नदियों पर मंडराते संकती ये खबर हमको और आपको सीधे प्रभावित कर सकती है क्योंकि सवाल गंगा का है गंगा नदी से जुड़ी खबर अच्छी नहीं है इसका सीधा कनेक्शन जलवायू परवरतन से है आखिर बदलता मौसम कैसे और उससे जुड़े ग्लेशियर्स को प्रभावित कर रहे हैं समझ ये इस रिपोर्ट के जलिए दुनिया की सबसे उची चोटी माउंट एवरेस्ट हो या फिर हिमाले की दूसरी पहाडी बरफीली चटानू की दुनिया का वजूद खत्रे में है हिमाले में तेजी से पिगलते जा रहे हैं ग्लेशियर। बढ़ता जा रहा है ग्लेशियर जीलों के भूटने का खत्रा। हिमाले में हो रहे विनाशकारी बदलाओं के बीच सबसे खौफनाक सवाल उच रहे हैं जीवन दाइनी गंगा को लेकर। क्या निर्मल अविरल गंगा का अस्तित्व खत्रे में हैं। गंगा के वजूद पर क्यों मन रहा है सबसे बड़ा खत्रा। पानी की सिर्फ निर्मल धारा नहीं है गंगा। गंगा हमारी आस्था, हमारी संस्कृति, हमारी अनंत कालीन पुरातन परंपरा का प्रतीक है। देव भूमी में ग्लेशियर से निकलती गंगा, पहाड और मैदान से होते हुए समंदर तक इसका सफर कोई आम सफर नहीं है। युगों से चला आ रहा है गंगा का सफर हमारी संस्कृति, हमारे अभिमान की पहचान रही है। लेकिन यह गंगा आप खत्रे में नजर आ रही है, इसकी वज़ा है गोमुक ग्लेशियर का पिघलना गोमुक ग्लेशियर से ही गंगा नदी निकलती है। कि रिपोर्ट के मुताबिक कम बर्शबारी की वज़ा से गोमो कलेशियर के पिघलने की दर बढ़ गई है रोजाना पिंघलने की दर लगबख पँग सेंटीमीटर है ग्लेशियर की निचली सता खोखली होने लगी है ग्लेशियर टूट कर बड़े बॉल्डर के रूप में गंगोतरी तक वहकर आ रहे हैं इस साल गोमुक ग्लेशियर के हालात ज्यादा खराब लग रहे हैं गंगोतरी शिहर सम्मू का अंतिम छोर गोमुक में है गोमुक ग्लेशियर शिवलिंग परवत के बेहत खरीब है गोमुक ग्लेशियर का आयतन खरीब 27 घन किलो मीटर से है जो गंगा की मुख धारा भागी रथी का स्रोथ है वाडिया भूगर्व विग्यान संस्थान की 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक गोमुक ग्लेशियर पिछले 87 सालों में 1700 मीटर पीछे चला गया है हिमालेक शेत्र में कुल 9500 बड़े और 1000 चोटे चोटे ग्लेशियर की स्थिती भी कुछ यही है चिंता की बात यह है कि इससे गंगा के पानी का अस्तर लगातार कम हो रहा है एक्सपर्ट इसको लेकर चिंता जाहिर कर रहे है आने वाले समय में इस भारतिय उपमाद्वीव की जो नदिया है जो इसे सीचने का काम करती है जो यहां की मिट्टी को उर्वरा शक्ती प्रदान करती है वो धीरे धीरे खतम होती जाएंगी विलुप्त होती जाएंगी और एक बहुत बड़ा जल संकट पहले जल संकट फिर खाद्यानों का संकट हम सब को जहेलना पड़ेगा एक्सपर्ट हिमाले में हो रहे इस विनाशकारी बदलाव की वज़़ा क्लाइमेट चेंज को बता रहे है पहाडों पर आबादी का बढ़ता दबाव कट्टे जंगलों से प्रकृति का संतुलन बिगड़ो रहा है पहाडों में हो रही विनाशकारी हल चल हमारी जीवन दाइनी नदियों के वजूद पर संकट खड़ा करती जा रही है टीम निजनेशन निजनेशन अब वाटसेप पर खपरों के ताजा अपडेट के लिए निजनेशन के इस क्यूर कोड को स्कैन करें क्षड़ करते हम निजनेशन रहा है